नमस्ते दोस्तों, कई पेशेंट्स मेरे पास आते हैं MRI की रिपोर्ट लेके और बहुत ही परेशान होते हैं कि उन्हें ग्रेड 1 मीडियल meniscal tear है और उन्हें सर्जरी करानी पड़ेगी। तो आज मैं ये वीडियो आप सब लोगों के लिए बनाने जा रहा हूँ और इसको आपको ये समझाऊंगा कि Meniscus tear कैसे होते हैं और MRI में उनकी रिपोर्टिंग कैसे की जाती है। देखिए, मेनिस्कस जो है MRI में एक काले त्रिकोणाकार स्ट्रक्चर के रूप में दिखाई देता है। नॉर्मली ये चटक काला होता है और इसके अंदर कोई सफेद रंग के सिग्नल्स नहीं होते हैं। कई बार उस त्रिकोणाकार स्ट्रक्चर के अंदर एक फोकल थोड़ा सा एक हिस्सा जो है वो सफेद रंग का दिखाई देता है, उसको ग्रेड 1 meniscal signal बोलते हैं या ग्रेड 1 meniscal tear आपकी MRI में रिपोर्टिंग आएगी। अगर ये रिपोर्टिंग आती है तो आपको तनिक भी घबराने की, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये एक नॉर्मल रिपोर्ट है और ऐसे केसेस में जब हम दूरबीन का ऑपरेशन करते हैं, दूरबीन से अंदर देखते हैं तो सब कुछ नॉर्मल आता है। दूरबीन में कोई भी टेयर या कोई भी गद्दी फटी होना ऐसा दिखाई नहीं देता है। तो अगर ग्रेड 1 टेयर या ग्रेड 1 MRI signal changes आए हैं तो आपको जरा भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। चलिए अब बात करते हैं ग्रेड 2 MRI signals के बारे में। अगर आपके MRI में ये रिपोर्ट है कि ग्रेड 2 मीडियल meniscal tear है या ग्रेड 2 मीडियल meniscal signal है, तो इसका मतलब क्या है कि त्रिकोणाकार जो आपका मेनिस्कस है उसके अंदर एक छोटी लकीर है जो सफेद रंग की है और जो इस बात की द्योतक है कि वहां पे जो है एक सिग्नल चेंजेस आ रहे हैं। 90% केसेस में ये भी एक नॉर्मल स्थिति का ही द्योतक है और जब हम इसकी आर्थ्रोस्कोपी करेंगे तो हमको अंदर सब कुछ ठीक ही दिखाई देगा। मतलब अगर ग्रेड 2 टेयर भी आ रहा है तो 90% चांस ये है कि आपके घुटने में एक्चुअल में गादी में टेयर, मेनिस्कस में टेयर नहीं है। ग्रेड 2 मीडियल मेनिस्कस जो सिग्नल होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। ग्रेड 2A जिसमें सिर्फ एक लकीर जैसा दिखाई देता है और वो लकीर ऊपर या नीचे जो है वो कम्युनिकेट नहीं कर रही होती है आर्टिकुलर सरफेस के साथ। ग्रेड 2B जिसमें लकीर होती है और प्रोबेबल कम्युनिकेशन ऊपर या नीचे होता है और वो किसी किसी एक ही पिक्चर में हमको दिखाई देता है। और ग्रेड 2C जिसमें ग्लोब्यूलर मतलब सूजा हुआ सा आपको meniscal signal दिखाई देगा, व्हाइट ही दिखाई देगा पर लकीर की तरह नहीं, थोड़ा सा फूला हुआ सिग्नल दिखाई देगा। इन तीनों ही पॉसिबिलिटी में ज्यादा चांसेस ये हैं कि जब हम दूरबीन से अंदर जाएंगे 90% केसेस में हमें कुछ भी एबनॉर्मल नहीं मिलेगा, सब कुछ ठीक मिलेगा। 10% केसेस में ऐसा हो सकता है कि हमें एक्चुअल गादी में अंदर टेयर मिले जिसके लिए हमको कुछ छोटी गादी की सर्जरी करने की आवश्यकता हो। तो अगर ग्रेड 2 टेयर भी है आपको MRI में आ रहा है तो भी चिंता करने की बात नहीं। आमतौर पे हम इसमें ऑपरेशन का सुझाव नहीं देते हैं। नॉर्मली इसको दवाइयों से और कसरत से ठीक करने की कोशिश की जाती है। अगर ये सब करने के बावजूद भी आपको नहीं आराम आता है तो कुछ लिमिटेड केसेस में हम इसमें दूरबीन का ऑपरेशन, जिसको आर्थ्रोस्कोपी बोलते हैं, कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं ग्रेड 3 meniscal tear के बारे में या ग्रेड 3 meniscal signal के बारे में। ये ग्रेड 3 meniscal tear या grade 3 meniscal signal actual meniscal tear होता है। इसका मतलब यह है कि आपकी गद्दी असल में फटी हुई है और जो सिग्नल है, जो अंदर से जो गद्दी फटी है, वो मेनिस्कस की सतह पर ऊपर और नीचे जा रही है, तो इसके कारण जो है इसका रिक्वायरमेंट रहता है। इन पेशेंट्स में जिनमें ग्रेड 3 meniscal tear होता है या ग्रेड 3 meniscal signal आते हैं, उनमें दूरबीन का ऑपरेशन करने का रिक्वायरमेंट रहता है, जरूरत रहती है और दूरबीन का ऑपरेशन करके हम जो है मरीज को आराम दे सकते हैं। अगर आपको भी अपने MRI reporting को लेकर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं। धन्यवाद।